नमस्कार, गुड मॉर्निंग। क्या खरीदें क्या बेचें में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं संदीप ग्रोवर। गुरुवार का दिन है, मार्केट्स में गुरुवार के दिन वीकली या मंथली एक्सपायरी होती है तो उठापटक काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है, लेकिन उसके साथ साथ बाजार पिछले तीन दिन से लगातार गिर रहा है। एक दिन की छुट्टी के बाद आज बाजार खुलेंगे, लेकिन उससे पहले बाजार में हम देख रहे हैं तीन दिन से लगातार गिरावट हो रही है। तो इस गिरावट के क्या मायने हैं, अब जो हफ्ते के बाकी दो दिन बचे हुए हैं उसमें आपको बाजार में कैसे स्ट्रैटेजाइज करना चाहिए, इन सब पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ एक खास मेहमान मौजूद हैं। कोलकाता से मार्केट एक्सपर्ट संतोष सिंह जी हमारे साथ कार्यक्रम में शामिल हो चुके हैं। वेरी गुड मॉर्निंग सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है Money9 पर।
Good morning Sandeep ji, thank you for having me on your esteemed show.
Sir, ये जो मार्केट में हम देख रहे हैं, बाजार में लगातार तीन दिन से गिरावट हो रही है। फ्राइडे माफ़ कीजिए मंगलवार को भी बाजार एक समय कमज़ोर खुलने के बाद हरे निशान में आया था, लेकिन हायर लेवल से फिर से जो प्रॉफिट बुकिंग है वो बाजार में हावी होती हुई नजर आई। निफ्टी चौदह अंक, सेंसेक्स भले ही तैंतीस अंक गिर के बंद हुआ, Bank Nifty में भी पचपन अंकों के आसपास की गिरावट थी, लेकिन जो इंट्राडे हाइज बने थे, निफ्टी ने पच्चीस हज़ार नौ सौ का लेवल भी पार किया था, लेकिन क्लोजिंग पच्चीस आठ सौ के नीचे हुई। तो हायर लेवल से आप देखें तो सौ अंकों से ज़्यादा निफ्टी गिरकर बंद हुआ। इसी तरह से सेंसेक्स में भी हमने देखा हायर लेवल से करीब पौने चार सौ अंकों के आसपास की गिरावट देखने को मिली। और Bank Nifty में भी आप देखें इंट्राडे हाइज जो बने थे तिरपन हज़ार दो सौ पचास के आसपास के, वहाँ से करीब करीब सवा तीन सौ अंकों के आसपास की गिरावट के साथ ही क्लोजिंग देखने को मिली। तो एक समय बाजार ने कोशिश जरूर करी थी रिकवरी लेने की, हरे निशान में लौटने की, लेकिन जो क्लोजिंग हुई है सर वो लाल निशान के साथ ही देखने को मिली है। तो क्या एफ पी आईज़ की जो बिकवाली हुई थी सोमवार को बीस हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए के आसपास का जो बड़ा फॉल आया था, ये उसका इम्पैक्ट है? चाइना के वैल्यू, चाइना के जो मार्केट्स हैं वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव हो गए हैं, उसका इम्पैक्ट है, या फिर कल की जो छुट्टी थी दो अक्टूबर की, उस वजह से बाजार में गिरावट देखने को मिली?
देखिए, कुछ मिला जुला संकेत है मुझे लग रहा है कि चारों तरफ से अगर आप देखें, अ, लेकिन अ, आप अगर देखें जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन गए हैं उसके अंदर कुछ ब्राइट स्पॉट्स दिख रहे हैं। वो हैं कि ओवरऑल मार्केट जो है, मार्केट ब्रेड्थ अच्छी थी, डिस्पाइट की जो हेडलाइन इंडाइसेस हैं वो नीचे की तरफ थे, लेकिन ओवरऑल बाजार में ऐसी लग रहा था कि तेजी है, क्योंकि सोलह सौ से ज़्यादा के करीब जो है एडवांसेस थे, डिक्लाइन तकरीबन ग्यारह सौ था, तो वहाँ कुछ कंफर्ट ज़रूर है।
हम्म
और अगर आप लास्ट ट्रेडिंग डेज की एक्टिविटी को देखेंगे चार्ट के ऊपर में, तो वहाँ पर एक कहने की बॉटम के पास, मतलब दो दिनों की गिरावट के बाद आ, एक स्पिनर जैसा बनता है।
हाँ
और जब कभी भी इस तरह से एक कैंडल स्पिन करती हुई कैंडल बनती है, इसका मतलब ये हो सकता है कि आ, शायद गिरावट रुके और फिर मार्केट बढ़ सकता है। लेकिन कैविएट ये होगा कि आ, तकरीबन जो है जो प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में लो रहे हैं, that is पच्चीस सात सौ चालीस, इसके नीचे ना जाए मार्केट और वहां पर खड़ा नहीं हो जाए नीचे जाकर।
अगर ये रुकावट, जो गिरावट अगर कहीं भी पच्चीस सात सौ चालीस के आसपास रुक कर और मार्केट फिर से ऊपर की तरफ चलता है तो I think fair signals हैं कि मार्केट ऊपर की तरफ जा सकता है।
ओके, तो 25,740 को बचाना निफ्टी के लिए बहुत अहम है और वीकली एक्सपायरी का दिन भी है तो उठापटक काफ़ी ज़्यादा रहती है। तो 25,700 का जो लेवल है उसको आप बहुत कीनली वॉच कीजिए, ये लेवल नीचे की ओर नहीं टूटना चाहिए। अच्छा, Bank Nifty की जहाँ तक बात है सर, तो तिरपन हज़ार का जो लेवल है वो भी आ, मंगलवार के सेशन में यानी कि परसों के दिन आ, क्लोजिंग जो है उस लेवल के नीचे ही होती हुई नजर आई है। भले ही जो दिग्गज बैंक्स हैं, चाहे वो एचडीएफसी हुआ, एक्सिस हुआ, आईसीआईसीआई हुआ, इनमें गिरावट नहीं थी, लेकिन इंडसइंड हुआ, पीएनबी हुआ, आईडीएफसी हुआ, इन स्टॉक्स में हमने देखा प्रेशर काफ़ी ज़्यादा था। तो नेट नेट जो क्लोजिंग है वो लाल निशान के साथ ही देखने को मिली है। यहाँ पे भी आप देखिए निफ्टी जैसा ही चार्ट आपको नजर आएगा। शुरुआती कुछ मिनटों में हमने दिन का जो हाई था वो बना लिया था और वहाँ से अगर आप देखेंगे आ, बाद में जो गिरावट है वो देखने को मिली है, लाल निशान के साथ ही क्लोजिंग हुई है। तो तिरपन हज़ार का जो लेवल क्लोजिंग बेसिस पे टूटा है Bank Nifty की जहाँ तक बात है, और कितनी गहरा सकती है सर Bank Nifty की गिरावट?
अब Bank Nifty के अगर डेली चार्ट को देखेंगे तो एक इन्वर्टेड हैमर बनी हुई पोजीशंस डेली चार्ट पर आ रही है दो दिनों की गिरावट के बाद। और कभी भी हम देखते हैं कि इन्वर्टेड हैमर आता है, इसका मतलब कि वहां से मार्केट ठीक उल्टा हो सकता है और वो भी that to no upside. Risk कितनी हो सकती है तो मुझे लगता है कि सौ सवा सौ पॉइंट Bank Nifty पे, मतलब बावन हजार आठ सौ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे निफ्टी के लिए। बावन हज़ार आठ सौ के नीचे अगर जाता है तब गिरावट देखने को मिलेगी। अदरवाइज यहाँ पर भी हम देख सकते हैं कि मार्केट अगर इन लेवल्स के ऊपर रहता है that too on expiry day, तो मुझे लगता है कि मार्केट फिर से जो है ऊपर की तरफ अनफर्ल कर सकता है।
हम्म। तो जिस तरह से 25,740 निफ्टी के लिए इंपॉर्टेंट है, उसी तरह से Bank Nifty के लिए बावन आठ सौ का जो लेवल है वो बेहद इंपॉर्टेंट है। जब तक ये लेवल नहीं टूट जाता Bank Nifty की जहाँ तक बात है तो कोई ज़्यादा चिंता या घबराने की ज़रूरत नहीं, लेकिन हाँ अगर ये टूट जाता है तो फिर हो सकता है कि बाज़ार में जो गिरावट है वो बढ़ती हुई नज़र आ सकती है। कुछ सेक्टर सेक्टोरल रुझान की बात करें तो मंगलवार को सर हमने देखा था कि PSU हुए, एनर्जी पैक हुआ, तेल गैस और रियल्टी, इन, इनमें हमने गिरावट बनती हुई दिखी और जहां पे मजबूती थी, जहां खरीदारी थी, उसमें मीडिया तीन चार दिन से लगातार यहां पे खरीदारी हो रही है। IT भी पार्टिसिपेट कर रहा था। मेटल में तो एक्सटर्नल खबरें हैं जिस तरह से चाइना से इंपैक्ट आ रहा है रेट कट का, और ऑटो इंडेक्स में भी हमने खरीदारी के साथ ही क्लोजिंग बनती हुई दिखी। Tech Mahindra, M and M, Britannia, Britannia तो दूसरे दिन चल रहा था, और इन्फोसिस, ये कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जो कि हरे निशान के साथ बंद हुए, निफ्टी के टॉप गेनर्स में शामिल थे। और लूजर्स की बात करें तो उसमें IndusInd bank, ONGC, Asian Paints, Bajaj auto, ये स्टॉक्स है जो कि निफ्टी में सबसे ज़्यादा गिरते हुए नजर आए। इन्होंने सबसे ज़्यादा निफ्टी को नीचे खींचने का कामकाज किया। तो सर PSU शेयरों को लेकर हमारे दर्शक वैसे भी बहुत ज़्यादा सवाल पूछते हैं, चाहे वो रेलवे की बात हो, डिफेंस की बात हो, या फिर बाकी जो PSU स्टॉक्स हैं, चाहे वो ऑयल एंड गैस सेक्टर से हो या मेटल सेक्टर से हो, वहाँ पे जो गिरावट आ रही है भले ही बाजार के सेंटिमेंट की वजह से आ रही है, क्या ये खरीदारी करने का मौका है या इनसे दूर रहना चाहिए?
नहीं देखिए, दूर तो जब तक बाजार में मतलब कह लें कि सैक्रोसेंटली तेजी है और अमूमन हम ऊपर की तरफ ही हैं, डिस्पाइट की थोड़े बीच बीच में पहुंच आते हैं, तब तक तो मुझे लगता है कि जितने भी स्टॉक्स हैं चुनिंदा स्टॉक्स उसमें से ज़रूर आपको देखना चाहिए। इवन जैसे आपने बताया कि ऑयल एंड गैस हो सकता है कि थोड़ी सी ब्लिफ देखने को मिला हो अ, मतलब ओ एन जी सी जैसे स्टॉक में, लेकिन अगर अदर पैक्स में अगर आप जाएं मुझे लगता है कि GAIL एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है।
हम्म।
अ, कहीं भी अगर सब्सटेंशियल करेक्शन होता है तो वहाँ देखना चाहिए। अ, दूसरी जो जितने भी पहले हम बात कर चुके हैं सारे स्टॉक्स पे जिसमें कि अपॉर्चुनिटी साइज अच्छी हो और प्रॉमिसिंग फ्यूचर्स हो, वहाँ पर डेफिनेटली आपको देखना चाहिए।
ओके, तो ऐसा नहीं है कि सारे PSUs ख़राब है, कुछ अच्छे नाम अभी भी हैं जिसमें GAIL एक स्टॉक है जिसमें एक सब्सटेंशियल करेक्शन 15 से 20% नीचे आता है, तो यहाँ पे आप खरीदारी करके चल सकते हैं। सभी स्टॉक्स को एक ही तराजू में नहीं तोलना चाहिए, सारे PSUs ख़राब नहीं हुए हैं, कुछ स्टॉक्स में अभी भी दमखम बाकी है, तेज़ी देखने को मिल सकती है। लेकिन सर IT और मेटल यहाँ पे तो धुआंधार तेज़ी देखने को मिल रही है। मेटल में तो इनफैक्ट चाइना में जिस तरह से जो रेट कट हुआ है वहाँ पे जो प्रॉपर्टी मार्केट रिवाइव होने की जिस तरह से कवायद की जा रही है लगातार पीपल्स बैंक ऑफ चाइना की ओर से, उसका इम्पैक्ट भी पॉजिटिव साइड पे देखने को मिल रहा है। तो जो दोनों सेक्टर्स हैं IT और मेटल जो कि ग्लोबली ड्रिवन भी होते हैं, इनमें क्या तेज़ी लंबी चलने वाली है? कोई स्टॉक जो आपको लगता है कि अभी भी जिनमें खरीदारी के मौके बचे हुए हैं?
तो देखिए, मुझे लगता है कि अगर आप देखें तो अभी हाल फिलहाल में बाहर में मुझे लगता है कि कॉग्निजेंट या एक्सेंचर के कुछ नतीजे आए थे, मुझे ध्यान नहीं आ रहा है, वहाँ से काफ़ी अच्छी, हाँ एक्सेंचर के शायद उसमें उसमें जो देखा गया कि आ, उसमें आ, उनकी जो आउटलुक है वो उसमें काफ़ी अच्छा था आउटलुक, और उसलिए मुझे लगता है कि IT में जो है एक रुझान देखने को मिला और इंडियन IT के लिए स्पेशली मतलब अच्छा है।
एक्सेंचर के आए थे सर।
मैं पढ़ रहा था एक रिपोर्ट और वो इसीलिए आपको दिख रहा है कि ट्रैक्शंस वहाँ पर देखने चाहिए। और IT में बड़ी जितनी कंपनियां हैं, जैसे मुझे एच सी एल टेक इसमें अच्छा लगता है, जितनी बड़ी कंपनियां हैं, टी सी एस आप देख सकते हो, वो कंपनियों को काफ़ी फ़ायदा इससे हो सकता है जैसा कि उन्होंने आउटलुक दिया है।
हम्म,
दूसरी बात मेटल की, मेटल जिस तरह से आप देखें कि यूएस में पहले तो रेट कट हुए और दूसरा अब चाइना में स्टिमुलस दिया जा रहा है इकोनॉमी को अपने पटरी पर दौड़ा लाने के लिए, और अगर चाइना पटरी पर दौड़ ला आता है तो सबसे बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर जो प्रॉब्लम थी उसको दूर करने की कोशिश की जा रही है।
ठीक है,
रेट कट के द्वारा बहुत सारे स्टिमुलस पंपिंग किए जा रहे हैं वहाँ की सरकार, वहाँ के रेगुलेटर्स के द्वारा, तो वो डेफिनेटली मेटल्स के लिए अच्छा होगा। तो मेटल्स पैक में ओवरऑल मुझे लग रहा है कि आपको जहाँ पर एक्सपेंशंस हों, जैसे कलकत्ते की ही कंपनी है Shyam Metalics, काफ़ी अच्छा जो है एक्सपेंशन प्लान है इसमें।
उषा मार्टिन है, ये कंपनियां हैं जो कि अच्छा करती हैं, but not at these level.
hmm
इसमें भी करेक्शन होने पर ज़रूर आप देख सकते हैं।
ठीक है, तो जिन कंपनियों में करे एक्सपेंशन हो रहा है उनको आप करेक्शन पे ले सकते हैं। तो एक्सपेंशन वाली कंपनियां करेक्शन पे लीजिए, जिसमें Shyam Metalics हुआ, उषा मार्टिन हुआ, इनमें आप खरीदारी कर सकते हैं। और IT में एचसीएल टेक और टीसीएस, इनको फ़ायदा हो सकता है। जिस तरह से एक्सेंचर ने नंबर्स अच्छे दिए थे, बायबैक की घोषणा भी करी थी और अपनी जो गाइडेंस दी थी वो भी काफ़ी अच्छी थी। रेवेन्यू गाइडेंस तीन से छः परसेंट की उन्होंने यहाँ पे रिपोर्ट करी थी। इसके अलावा अगर आप देखें सर, आप जो ब्रेड्थ की बात कर रहे थे उसके ऊपर चलें तो एनएसई पर हमने देखा भले ही फ्रंटलाइन इंडाइसेस गिर के बंद हुए, लेकिन ब्रॉडर मार्केट्स अच्छा रुझान दिखा रहे थे। सोलह सौ से ज़्यादा शेयर ऐसे थे जो कि गिर चढ़कर बंद हुए और ग्यारह सौ सैंतीस शेयर ऐसे थे जहां पे गिरावट देखने को मिली। वो इसलिए क्योंकि भले ही निफ्टी सेंसेक्स लाल निशान के साथ बंद हुए, लेकिन मिड कैप इंडेक्स देखिए, स्मॉल कैप इंडेक्स देखिए, दोनों में हरे निशान के साथ क्लोजिंग हुई। दो सौ अंक चढ़कर मिड कैप इंडेक्स यानी कि निफ्टी मिड हंड्रेड और बीएसई का स्मॉल कैप इंडेक्स भी सवा तीन सौ अंकों के आसपास की मजबूती लेकर ही बंद हुआ। तीसरे दिन लगातार हमने देखा है कि स्मॉल कैप इंडेक्स में मजबूती के साथ क्लोजिंग देखने को मिली। बाजार तीन दिन से लगातार गिर रहा है, लेकिन स्मॉल कैप इंडेक्स लगातार तीन दिन से आउट परफॉर्म कर रहा है और उसमें भी आप देखेंगे तो जो इंट्राडे हाई बना था सत्तावन हज़ार पाँच सौ सात का, उसके आसपास ही जाकर हमने देखा है कि जो स्मॉल कैप इंडेक्स की जो क्लोजिंग है वो बनती हुई दिखी। तो एक तरफ आपके सेंसेक्स निफ्टी कमजोर हो रहे हैं, लेकिन जो छोटे स्टॉक्स हैं, स्मॉल कैप इंडेक्स है, वो डे हाई के आसपास जाके क्लोजिंग दे रहा है, बावजूद इसके कि बाजार एक दिन की छुट्टी की तरफ बढ़ रहा था। कितनी मजबूती आपको नजर आ रही है सर, ये जो छोटे मझोले स्टॉक्स हैं उनमें क्या ब्रॉडर मार्केट्स अब आगे ज़्यादा आउट परफॉर्म करते हुए नजर आ सकते हैं? और कुछ स्टॉक्स जो कि आउटलाइनर्स थे, अगर हम ट्यूसडे के सेशन की बात करें उसमें DCW ले लीजिए, Kfin Tech, Hercules Hoists में तो सर्किट भी लग गया था, Jay Shree Tea, कुछ कुछ स्टॉक्स ऐसे हैं जो कि अब पार्टिसिपेट करना शुरू हो गए हैं। क्या करना चाहिए इन स्टॉक्स में सर, और छोटे मझोले स्टॉक्स को लेकर जो तेजी हो रही है उस पर आपकी क्या राय है?
देखिए, ओवरऑल कैचअप तो करना चाहिए मार्केट, लेकिन जिस तरह से मैं कहता हूँ कि अपॉर्चुनिटी आप देखिए, कोई भी स्मॉल कैप रिस्कियर होता है और स्मॉल कैप में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो काफ़ी ज़्यादा ड्यू डिलिजेंस करने की ज़रूरत होती है वहाँ पर, क्योंकि कंपनीज में बहुत सारी चीज़ें आपको मीडिया में नहीं मिलती हैं उनके बारे में, काफ़ी कम एनालिस्ट कवर करते हैं स्मॉल कैप जैसे स्टॉक को, और स्मॉल कैप लास्ट के दो सालों में काफ़ी अच्छी तेज़ी भी दिखा चुका है, तो यहाँ से भी तेज़ी होगी। उसके लिए जो है थोड़ा आपको ड्यू डिलिजेंस करना चाहिए और प्रॉपर ड्यू डिलिजेंस के बाद मुझे लगता है कि वो स्पेस डेफिनेटली अगर आप देखें कि अगर एनएसई की कंपनियां दस से पंद्रह परसेंट की ग्रोथ दिखा सकती हैं, मिड एंड स्मॉल कैप में लेट से कि पंद्रह से बाईस पच्चीस परसेंट तक की ग्रोथ होगी, तो उसमें रिलेटिवली थोड़ी ज़्यादा ग्रोथ की उम्मीद करते हैं स्मॉल कैप में।
हम्म।
लेकिन एट द सेम टाइम अगर इकोनॉमी जो है ठीक से परफॉर्म नहीं करती है तब वहीं पर जो है नुकसान भी, मतलब उनके ग्रोथ पर भी काफ़ी बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है। तो इसीलिए कहते हैं कि सोच समझ कर जो है वहाँ पर इन्वेस्ट करें और अपॉर्चुनिटी को ज़रूर देख के ही करें।
ऐसे अ, मतलब वन साइज फिट ऑल तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन हाँ हाँ ज़रूर ऐसे कुछ पॉकेट हैं कि जहाँ पर कि आपको निवेश करने चाहिए, लेकिन आप ड्यू डिलीजेंस बहुत ज़रूरी है।
तो सोच कर समझ कर इन्वेस्ट कर, जैसे <laughs> एनएसई भी कहता है। छोटे मोटे स्टॉक्स की जहाँ तक बात है तो इनमें रिस्क काफ़ी ज़्यादा होता है, भले ही ये ग्रोथ वाइज बड़े स्टॉक्स को आउट परफॉर्म करते हैं, लेकिन इनमें रिस्क भी ज़्यादा होता है, इसलिए थोड़ा सोच विचार करके समझ के अपना रिस्क जानकर ड्यू डिलीजेंस करने के बाद ही इन स्टॉक्स में आपको खरीदारी करके चलना चाहिए। चलिए अब आज के सेशन की तैयारी करते हैं। आज वीकली एक्सपायरी का दिन भी है, छुट्टी के बाद बाजार खुल रहा है और तीन दिन की गिरावट लेकर हम आए हैं, तो क्या आज बाजार में तेज़ी लौटती हुई नजर आएगी? किन सेक्टर्स, किन स्टॉक्स में आपको पैसा लगाना चाहिए? उसमें सबसे पहले तो सर मंगलवार को हमने देखा था जो आ, सेबी की बोर्ड बैठक का फैसला आया था तो बहुत सारे स्टॉक उसके ऊपर रिएक्ट करते हुए दिखे थे। सबसे बड़ी राहत की बात तो यही है कि एफ एन ओ को लेकर कोई भी बदलाव नहीं किए गए हैं, चाहे वो कॉन्ट्रैक्ट साइज़ की बातचीत हो या कोई भी जो वीकली एक्सपायरी में माना जा रहा था कि रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है इंडेक्स वाइज या एक्सचेंज वाइज, ऐसा कुछ भी नहीं देखने को मिला। तो बहुत सारे स्टॉक हैं, एक नई इनफैक्ट जो एसेट क्लास है उसको भी इंट्रोड्यूस किया गया है सेबी की ओर से। तो कैम्स हुआ, Kfin Tech हुआ, ये जो म्यूचुअल फंड या फिर नई एसेट क्लास से जुड़े हुए शेयर हैं इनमें तेज़ी थी। म्यूचुअल फंड हाउसेज देख लीजिए आप, आदित्य बिरला सन लाइफ हुआ, नैम इंडिया हुआ, बीएसई हुआ, ब्रोकरेज स्टॉक्स भी थोड़ा रिस्पाइट में थे कि एफएनओ को लेकर कोई छेड़छाड़ नहीं की गई। जियोजीत ऊपर था, आईएफएल सिक्योरिटीज़ में भी काफ़ी अच्छे गेंस देखने को मिले थे। ये जो पूरे फैसले आए थे सर, उसको समाप्त करें तो कोई स्टॉक जो आपके रडार पे है जिसको लगता है कि यहाँ से आगे भी फ़ायदा मिलता हुआ नजर आ सकता है, जहाँ पे अभी भी खरीदारी की जा सकती हो?
देखिए अभी अ, तुरंत करना चाहिए कि नहीं ये तो मिलियन डॉलर क्वेश्चन है, लेकिन हाँ जो एसेट साइज बड़ी हो जाएगी आपको डेफिनेटली ध्यान रखना चाहिए।
हाँ।
जैसे म्यूचुअल फंड है, आज के दिन में जो पेनिट्रेशन है इंडिया में इक्विटी मार्केट का बहुत कम है, डायरेक्टली कम लोग जाते हैं, बट म्यूचुअल फंड के थ्रू काफ़ी बड़ा निवेश मार्केट में होता है। और फंड मैनेजर को लोग अ, कह लें कि पैसे देते हैं और फंड मैनेजर निवेशकों के बिहाफ में पैसे निवेश करते हैं। तो मुझे लगता है कि जो एएमसीज हैं वहाँ पर आपको ज़रूर देखनी चाहिए।
हम्म।
एएमसीज में निप्पन इंडिया मुझे अच्छा लगता है, अ, वो देखें, HDFC AMC है। अ, ये over a period of time जो है धीरे धीरे काफ़ी बड़ा हो सकता है, क्योंकि अ, जो सेविंग्स का एक लार्जर पोर्शन धीरे धीरे अब म्यूचुअल फंड्स के आने, इक्विटी मार्केट में थ्रू म्यूचुअल फंड्स आने लगे हैं, तो ये कंपनियां बेनिफिशियरी होंगी।
हम्म। हम्म।
अ, और इक्विटी मार्केट का पेनिट्रेशन अगर डायरेक्ट इक्विटी में जाते हैं तो उसका जो है फॉर्मलाइजेशन अगर कह लें तो ब्रोकरेज पे होगा। तो ब्रोकरेज पे मुझे मतलब एंजल ब्रोकिंग या आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ हैं, दो कंपनियां, और आईएफएल सिक्योरिटीज़ भी है। अ, तो ये कुछ कंपनियां हैं जिसमें ये कर सकते हैं, लेकिन मैं ज़्यादा ब्रोकरेज कवर नहीं करता हूँ। बेसिकली आप, आपको एएमसी की तरफ ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए।
तो एक आपने आईएफएल सिक्योरिटीज बोला, दूसरा एंजल बोला और तीसरा नाम क्या बोला सर?
I F L I I C I C securities.
ICICI securities, Angel और उसके साथ साथ आईआईएफएल सिक्योरिटीज़, इसमें आप ब्रोकरेज स्टॉक में अगर रहना चाहते हैं तो इन स्टॉक्स को आप ज़रूर देख सकते हैं। ये तो बात हुई सेबी के जो बोर्ड बैठक के फैसले आए थे उसके आधार पर आपको कहाँ पे निवेशित रहना चाहिए। तीन दिन की गिरावट हुई सर बाजार में और उसमें हमने देखा है कि वापस जो डिफेंसिव से फोकस है वो लौटने लगा है। मिडकैप फार्मा में एक समय हमने देखा था बहुत अच्छा ही यूफोरिया बना था, उसके बाद थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग हुई और बाजार में देखिए फिर से सेंटीमेंट खराब हुआ तो डिफेंसिव में फिर से बाइंग आने लगी। मैं कुछ नाम आपके सामने रखना चाहूँगा। आरपीजी लाइफ हुआ, एसएमएस फार्मा हुआ, कैपलिन पॉइंट हुआ, ग्रैनुल्स में भी जब एक खबर आई थी इनके कुछ प्लांट को लेकर दिक्कत हुई थी, उसके बाद से आप देखिए अब यहाँ पे भी बाजार भले ही खराब था लेकिन स्टॉक देखिए मजबूती लेकर बंद हुए। ज़्यादातर स्टॉक जिनकी मैं बातचीत कर रहा हूँ। तो क्या मिडकैप फार्मा में फिर से रिन्यूड बाइंग इंटरेस्ट दिख रहा है सर? कोई स्टॉक जो आपके रडार पे हो?
देखिए फार्मा मैं तो एकदम ट्रैक नहीं करता हूँ ड्यू टू कॉम्प्लेक्सिटी, जो बास्केट की कॉम्प्लेक्सिटी ज़्यादा है तो मैं आपको बता नहीं सकता। हाँ, लेकिन डेफिनेटली जितने भी डिफेंसिव हैं, जैसे कि आपने बोला कि एक्टिवेट हो जाते हैं, एफएमसीजी की बात कर लें या IT की बात कर लें या फिर फार्मास्यूटिकल्स की बात कर लें, ओवरऑल फार्मा जो स्पेस में हॉस्पिटल स्पेस मुझे ज़्यादा आकर्षित करता है बिकॉज ऑफ माई अंडरस्टैंडिंग, तो वहाँ पर डेफिनेटली आपको देखना चाहिए।
हम्म।
तो हॉस्पिटल एक क्षेत्र है, मुझे लगता है कि वहाँ पर बहुत काम की ज़रूरत है और काफ़ी बड़ा मार्केट हो सकता है आने वाले दिनों में, क्योंकि हेल्थ जो सुविधाएं हैं, स्वास्थ्य संबंधी सुविधाएं इंडिया में उतनी ज़्यादा अभी भी अच्छी नहीं है और काफ़ी जो है पेनिट्रेशन होना बाकी है इसमें, तो वो काफ़ी एक बड़ा स्पेस लगता है, वहाँ देखना चाहिए।
कोई एक दो नाम सर मुझे लास्ट टाइम याद है आपने शायद किम्स से एक बार मेंशन किया है।
हाँ जी, किम्स है, मैक्स है, फोर्टिस है, ये सारी कंपनियां हैं। चाहे आप अपोलो देख लें, ना- नारायण हृदय, मतलब सा, प्राय सारी जितनी बड़ी कंपनियां हैं अगर आप देखें, हाँ, और उसमें काफ़ी बड़े जो है Medanta, even for that matter Medanta भी जो है वो वो भी अच्छा कर रहा है और काफ़ी एक्सपेंशन प्लान है वहाँ पर।
हम्म।
तो सस्ते तो अभी नहीं है क्योंकि मार्केट काफ़ी प्रीमियम मांग रहा है सारी चीज़ों के, और ये सारी कंपनियां जो हैं काफ़ी बड़े एक्सपेंशन की तरफ जा रही हैं क्योंकि उनको भी लगता है कि अपॉर्चुनिटी काफ़ी है। हाँ, तो ये सारी कंपनियां अच्छी कर रही हैं और मुझे लगता है कि they will continue to do well.
हम्म, ज़्यादातर बड़े हॉस्पिटल्स के नाम आपने ले ही रहे हैं और मुझे याद है सर किम्स के अलावा आपने नारायण हृदयालय एनएच का नाम भी पिछली बार लिया था जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद है। इसके अलावा सर हम देख रहे हैं कि सीमेंट शेयरों में अब तेज़ी बनना शुरू हो गई है। ऑफिशियली जो मानसून है, नॉर्थ वेस्ट मानसून इंडिया से उसका रिट्रेसमेंट हो चुका है और साढ़े सात परसेंट के आसपास जितना औसतन रहता है, सामान्य रूप से रहता है मानसून, उससे ज़्यादा ही देखने को मिला है। तो ये जो मानसून रिट्रेस होने का जो असर है वो सीमेंट शेयरों पे देखने को मिल रहा है, क्योंकि कुछ स्टॉक्स आप देखिए खासतौर पे जो छोटे साइज़ वाले हैं, ओरिएंट सीमेंट हुआ जो कि आपको पसंद है, लास्ट टाइम आपसे बात भी हुई थी, Star Cement हुआ, रैमको सीमेंट हुआ, डेक्कन सीमेंट्स हुआ, इनमें काफ़ी अच्छे गेंस बन रहे थे सर। बाजार कमज़ोर था मंगलवार को, लेकिन इनमें आप देखिए डे हाई के आसपास जाकर क्लोजिंग हुई है।
देखिए, मतलब मैं तो स्टार को ज़्यादा ट्रैक करता हूँ। स्टार में कुछ न्यूज़ थे कि उनको जो है लाइमस्टोन के माइंस में जो है लोवेस्ट बिडर के रूप में उभरे हैं, वो राजस्थान में मिला है उनको, और वो नॉर्थ ईस्ट में कंपनी ऑपरेट करती है।
हम्म
और कंपनी ने कहा, कई बार कहा है कि वो राजस्थान में भी कोई प्लांट मुझे करेगी फ्यूचर में।
हम्म
तो मुझे लगता है कि चूँकि मैं सीमेंट को काफ़ी जो है सारे शेयर को तो नहीं देखता, स्टार ज़रूर मेरे पोर्टफोलियो में है और मैं स्टार को काफ़ी क्लोजली देखता हूँ। और ये जो सीज़न होता है, जो मानसून सीजन टिपिकली इन कंपनियों के लिए ज़्यादा अच्छा नहीं होता है, क्योंकि मूवमेंट ऑफ सीमेंट जो है नहीं होते हैं, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी नहीं होती है इसके कारण। और अब जब ये चीज़ें मैंने आईएमडी बता रहा है कि धीरे धीरे अब रिट्रीट कर रहा है मानसून, तो मुझे लगता है कि अब धीरे धीरे इसमें ज़रूर खरीदारी बढ़ेगी और इसमें मुझे Star Cement ज़्यादा पसंद आता है।
Star Cement आपने पिछली बार भी कहा था, माफ़ कीजिए मैंने ओरिएंट सीमेंट बोल दिया, आपने पिछली बार भी कहा था कि आपको पसंद है, आपके पोर्टफोलियो में है और यहाँ पे आ, अभी भी खरीदारी करने के मौके बनते हैं। आ, सीमेंट के साथ साथ सर हमने देखा आ, मंगलवार के सेशन में केमिकल शेयरों में फिर से खरीदारी लौटने लगी है। आ, एक समय ऐसा था जब बातचीत हो रही थी कि शायद चाइना की ओर से जो डंपिंग है वो ख़त्म हो गई है, जो एक्सेसिव इन्वेंट्री थी वहाँ पे उसका आ, वो ख़त्म हो गई, जिस वजह से आ, इंडिया में अब जो सस्ते केमिकल्स आ रहे हैं, स्पेशलिटी केमिकल्स हैं, उनका आना बंद हो गया, जिस वजह से इन कंपनियों के लिए राहत की बात है। और वो शायद थीम फिर से प्ले आउट होनी शुरू हो गई है मंगलवार के सेशन की जहाँ तक बात है। बासफ हुआ, Navin fluorine, DCW, alkyl amine, Tata chemical, Kanoria, Neogen, यहाँ पे लंबी लिस्ट है सर, क्योंकि बहुत सारे स्टॉक्स हैं केमिकल स्पेस में जो कि काफ़ी ज़्यादा एक्टिव होते हुए नजर आते हैं। इसमें किरी इंडस्ट्रीज भी एक छोटा नाम है जो कि बहुत एक्टिव होता हुआ नजर आ रहा था। तो केमिकल स्पेस को सर अगर आप ट्रैक करते हो, क्या आप भी इस थीम से इत्तेफाक रखते हैं कि चाइना की जो डंपिंग है वो खत्म हो चुकी है?
अगेन वेरी कॉम्प्लेक्स बास्केट, और मैं मोर और लेस अवॉइड थोड़ा करता हूँ क्योंकि बहुत सारा जो है एक्सटर्नल फैक्टर्स काफ़ी इसमें रहते हैं। बट अगेन थोड़ी बहुत पिक है इसमें जहाँ पर मैंने देखा है थोड़ा क्लोजली, और जो मेरे पोर्टफोलियो में है वो लक्ष्मी ऑर्गेनिक बोल के कंपनी है।
हम्म
इसमें जो है कंपनी रेवेन्यू का जो एम्बिशन है जो मैनेजमेंट का, वो बोली कि डबल कर लेंगे तकरीबन जो है 2028 तक, और एबिटा जो हो जाएगा ट्रिपल हो जाएगा करीब एबिटा। तो ये इसके कारण मुझे लगता है कि ये कंपनी अच्छी कर सकती है। और इसमें जो केपेक्स भी लाइंड अप है, देखिए फाइनेंशियल ईयर 24 में दो सौ छिहत्तर करोड़ का केपेक्स था और 24 से 28 के बीच में 1100 करोड़ का केपेक्स है, और आज के दिन में उनके पास फिक्स एसेट्स आठ सौ उन्यासी करोड़ है। तो कंपनी जिस तरह से एक्सपैंड करने की बात कर रही है और रेवेन्यू जो double EBITDA triple financial year 28 तक करे, तो यहाँ पर मुझे लगता है कि एक अपॉर्चुनिटी हो सकती है। दूसरी तरफ नवीन फ्लोरीन जैसे स्टॉक मुझे वहाँ पे पसंद है। थोड़ा सा मैनेजमेंट बीच में इनके की पर्सन ने रिजाइन किया था तकरीबन साल भर भर पहले, उसके बाद इसमें गिरावट देखने को मिली थी, लेकिन इसमें भी बड़ा एक्सपेंशन हुआ है।
हम्म
एस आर एफ की बात कर लें तो वो मुझे ये दो तीन कंपनियां हैं जो कि थोड़ा मैं ट्रैक करता था। पहले जुबिलेंट इनग्रेविया था हम लोगों के पास, अभी नहीं, हमने बेच दिया। वो भी एक केमिकल एपीआई बिजनेस में था, तो उसमें एक अच्छा गेन आया है पिछले तकरीबन तीन चार महीनों में, तो वो था। लेकिन अभी अब चूँकि ट्रैक हमारे पास नहीं है, हम ट्रैक नहीं कर रहे हैं। ये दो तीन कंपनियां हैं जहां पर कि पोजीशन हो सकती है।
तो केमिकल स्पेस में लक्ष्मी ऑर्गेनिक, नवीन फ्लोरीन और एसआरएफ, ये दो तीन नाम हैं जिसको आप ट्रैक कर सकते हैं। यहाँ पे अच्छे खासे गेंस आने वाले समय में बन सकते हैं। चलिए सर, एक इजी सवाल पूछता हूँ आपसे। छोटी जो पावर कंपनीज हैं जिसमें आप रिलायंस पावर देखिए लगातार बारह तेरह दिन से उसमें तेज़ी देखने को मिल रही है। इसके अलावा जेपी पावर हुआ, रतन इंडिया पावर हुआ, सुजलॉन हुआ, ये जो छोटी पावर कंपनीज हैं, टिकट साइज इनका छोटा है, वहाँ पे हम देख रहे हैं कि पिछले कुछ दिनों से काफ़ी एक्टिविटी, काफ़ी मजबूती बनती हुई दिख रही है। तो ये क्या तेज़ी लंबी चलने वाली है? कोई स्टॉक जो आपके रडार पे हो?
देखिए, इन जो तीनों स्टॉक की बात की आपने, उसमें मुझे लगता है कि शायद रिलायंस पावर एक डार्क हॉर्स हो सकता है। ऑलरेडी काफ़ी बढ़ चुका है, क्योंकि एक रिवाइवल दिख रहा है कि ग्रुप में होगा और इंडिया में पावर सेक्टर में काफ़ी बड़ी डिमांड है। हो सकता है कि गवर्नमेंट का एंडेवर भी है काफ़ी, जैसे रतन इंडिया को काफ़ी हेल्प किया गया सरकार के द्वारा उनकी फैसिलिटी को फिर से चालू करने के लिए। तो ये सारी चीज़ें हैं, तो मुझे लग रहा है कि इस पे थोड़ा सा ध्यान दे सकते हैं। बट मेरी जो पसंद होगी इस पूरे क्षेत्र में वो है एस जे वी एन, जहाँ पे लगता है मुझे अपॉर्चुनिटी साइज काफ़ी बड़ी है, वो उस पर ध्यान रखना चाहिए।
चलिए, तो पावर स्पेस में अगर आपको रहना है तो रिन्यूएबल स्पेस जो है वहाँ पे आप रहिए। एस जे वी एन सर पहले भी कई बार हाईलाइट कर चुके हैं, अब भी उसी को ही रिकमेंड कर रहे हैं। अगर आपको पावर स्पेस से खरीदारी करनी है तो इस स्टॉक को आप चुन सकते हैं। शुगर शेयरों में भी हम देख रहे हैं कि काफ़ी अच्छा एक्शन बनता हुआ दिखा है। एक अक्टूबर यानी कि मंगलवार से नए शुगर सीजन की शुरुआत हुई है, लेकिन उससे पहले ही शुक्रवार को सत्ताईस सितंबर को ही जो फूड मिनिस्टर का एक बयान आया था प्रहलाद जोशी जी की तरफ से, उसके बाद से हमने देखा है कि शुगर शेयरों में तीन दिन से लगातार तेजी देखने को मिली है। इन एंटिसिपेशन की एक तो इनका जो मिनिमम सेलिंग प्राइस है वो बढ़ जाएगा, इथेनॉल की कीमतें बढ़ सकती हैं और उसके साथ साथ शायद शुगर एक्सपोर्ट जो कि बंद है भारत से, उसको भी दोबारा शुरू करने के ऊपर एक विचार किया जा सकता है, उसे समीक्षा की जा सकती है, उसे रिव्यू किया जा सकता है। और अगर गन्ने के प्रोडक्शन के आंकड़े अच्छे रहते हैं तो उन आंकड़ों के आधार पर हो सकता है कि एक्सपोर्ट को फिर से खोल दिया जाए। इन एंटिसिपेशन आप देखिए चीनी शेयरों में काफ़ी अच्छा रुझान पिछले तीन दिनों में बनता हुआ नजर आया भी है। आपका क्या एंटिसिपेशन है सर? क्या चीनी की कीमतें, एथेनॉल के प्राइजेस, इनमें इजाफा होगा, एक्सपोर्ट खुल जाएगा? क्या शुगर शेयरों में खरीदारी करनी चाहिए? कोई नाम जो आपके जहन में हो?
देखिए, मैं तो एक ही चीज़ देखता हूँ जो कि सबसे बड़ी कंपनी है उसमें, वो बलरामपुर चीनी है। और उसमें दो रीजन है, हमने काफ़ी निचले स्तरों पर चार सवा चार सौ के भाव पे डिस्कस किया था आप लोगों के साथ। और उसमें यह है कि कंपनी एक जो है बायोडिग्रेडेबल पॉलीथीन बना रही है उसके कारण।
हम्म।
और दूसरी सबसे बड़ी कंपनी है और इनके पास एथेनॉल कैपेसिटी में काफ़ी बड़ा एडिशन हुआ है हाल फिलहाल में, उसके कारण। और बड़ी कंपनियों के साथ अगर आप रहते हैं और जहाँ पर एक्सपेंशन है, डाइवर्सिफिकेशन ऑफ बिजनेस है, तो वो काफ़ी कंफर्ट देता है। आ, मुझे लगता है one and only one Balrampur Chini, जहाँ पर ऑलरेडी एक बड़ा गेन और आ चुका है। मैं नहीं कहूँगा कि आपको यहाँ देखना चाहिए, बट हाँ डेफिनेटली अगर ये कहीं भी गिरावट होती है, अच्छी गिरावट, तो वहाँ पर आपको ध्यान रखना चाहिए।
हम्म तो बलरामपुर चीनी आज भी पसंद है, लेकिन करेक्शन पे थोड़ा सा नीचे मिले तो आपको ज़रूर यहाँ पे खरीदारी करनी चाहिए अगर आपको चीनी स्पेस यानी कि शुगर स्पेस में खरीदारी करनी ही है तो। अच्छा सर, आईपीओस को लेकर हम देख रहे हैं कि सेकेंडरी मार्केट में काफ़ी ज़्यादा एक्शन बनता हुआ दिखा है। स्विगी के IPO का इंपैक्ट हमने जोमेटो पर आता हुआ दिखा है और अभी मंगलवार को खबर आई थी कि जो विशाल मेगावाट है, मेगा मार्ट है, उसका भी IPO आने वाला है, शायद एक बिलियन डॉलर के आसपास का होगा। उसको भी सेबी ने हरी झंडी दिखा दी। उसका इंपैक्ट आप देखिए, जो मार्केट में लिस्टेड कंपनी है we mart नाम से, उसमें ज़बरदस्त एक्शन बनता हुआ दिखा। और रिटेल स्पेस की जो बाकी कंपनीज हैं, भले उनका सीधा इस कंपनी से वास्ता है या नहीं है, उनमें भी एक्शन काफ़ी ज़्यादा था। चाहे आप शॉपर स्टॉप देखिए, आर्चीज देखिए, कैंटाबिल देखिए, इनमें काफ़ी अच्छा एक्शन हमने बनता हुआ देखा मंगलवार के सेशन में। तो इस IPO के दम पर क्या कोई रिटेल स्टॉक ऐसा है जिसमें अभी आपको लगता है कि दमखम बाकी है, ऊपर की ओर जा सकता है वो?
देखिए, दो कंपनी का नाम ध्यान आता है अगर रिटेल में देखें तो पहला डीमार्ट और दूसरा ट्रेंट आता है। आ, मुझे ये दो कंपनियां, लेकिन दोनों में काफ़ी बड़ी तेजी आ चुकी है। मतलब ट्रेंट तो मतलब स्काई रॉकेट हो चुका है ऑलरेडी, क्योंकि उसमें जूडियो जूडियो और वेस्ट साइड काफ़ी अच्छा कर रहे हैं लोग। बट वैल्यूएशन is again मतलब running ahead of, quite ahead of the valuation.
हम्म
ये दो कंपनियां हैं और डीमार्ट तो आप जानते हो कि बहुत अच्छा कर रही है, बट अगेन वैल्यूएशन पे तो घटने पे डीमार्ट देखा जा सकता है, मुझे लग रहा है कि।
ठीक है, तो अगर कोई गिरावट होती है तो डी मार्ट के शेयर को देखा जा सकता है रिटेल में। हालांकि शायद विशाल मेगा मार्ट से उसका डायरेक्ट कंपैरिजन तो नहीं होगा, एप्पल टू एप्पल कंपैरिजन नहीं होगा, लेकिन अगर रिटेल में अगर आपको कोई स्टॉक स्टॉक चुनना ही है तो करेक्शन पे आप डी मार्ट के स्टॉक को ज़रूर देख सकते हैं। तो फिर सर, अक्टूबर सीरीज़ के लिए आपको क्या लगता है कहाँ पे खरीदारी करनी चाहिए? क्योंकि पहले तीन दिन तो हमने गिरावट में ही गवा दिए, अब क्या आपको लगता है कि तेज़ी बनेगी मार्केट में? पच्चीस सात सौ चालीस अगर होल्ड हो जाता है तो कौन से स्टॉक्स हैं, कौन से सेक्टर्स हैं जहाँ पे तेज़ी बन सकती है? आपके रडार पे कोई स्टॉक?
देखिए, जैसा हम लोग बात कर रहे थे मेटल की बात, तो उसमें हिंदुस्तान कॉपर मेरी एक पसंद है। यहाँ पर काफ़ी अपॉर्चुनिटी दिखती है, क्योंकि अगर आप मैनेजमेंट कमेंट्री देखें, उसमें अगर आप देखें तो फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी फोर में जो इन्होंने कैपेसिटी एडिशन की है, ऑलमोस्ट जो है बारह सौ पंचानवे करोड़ के आसपास, नौ सौ सत्रह करोड़ और ऐड करने की बात कर रहे हैं। फोर मिलियन टन कैपेसिटी है करें, बारह twelve point two million ton capacity future की एक्सपेंड करने की बात कर रहे हैं। तो ये एक बड़ी अपॉर्चुनिटी शायद हो सकती है और एक साइजेबल मार्केट शेयर है इनके पास कॉपर का, कॉपर की माइंस का इंडिया में। तो ये एक जगह है, एक कंपनी है जहाँ पर कि देखा जा सकता है।
और इसमें मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में आपको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है। गिरावट में ध्यान रखें या फिर अभी लेते हैं तो 335 का एक स्टॉप लॉस जरूर लगाएं। 385 से लेकर 415 तक के टारगेट लगते हैं कि नियर फ्यूचर में आ सकते हैं।
तीन सौ पचासी चार सौ पंद्रह तक के टारगेट्स के लिए हिंदुस्तान कॉपर में आप खरीदारी कर सकते हैं। तीन सौ पैंतीस रुपये यानी कि मौजूदा भाव से करीब चौदह रुपये नीचे का आपको स्टॉप लॉस ज़रूर लगाना चाहिए। मेटल पैक से हिंदुस्तान कॉपर ये सर मानते हैं कि छोटी अवधि में आपको मुनाफा कमा के दे सकता है। बहुत बहुत धन्यवाद सर आज हमारे साथ कार्यक्रम में शामिल होने के लिए, अपने पिक शेयर करने के लिए और सारे सवालों के जवाब देने के लिए। जाने से पहले कोई डिस्क्लोजर, क्योंकि बहुत सारे सेक्टर स्टॉक्स की बात हुई है।
ठीक है, ऑलमोस्ट जहाँ पर ध्यान आया हमने डिस्क्लोजर आपके साथ शेयर किए हैं, लेकिन आप कभी भी निवेश करें तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर ठोक बजाकर ध्यान रखें कि क्या चीज़ ले रहे हैं, किस वैल्यूएशंस पर ले रहे हैं, क्योंकि वैल्यूएशन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है रिटर्न के लिए।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद sir, thank you so much for joining us today, wish you a very good day sir. तो क्या खरीदे क्या बेचे में आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आज का दिन आपके लिए भी प्रॉफिटेबल होगा, लेकिन ध्यान रखिए एक्सपायरी का दिन है, वीकली एक्सपायरी के दिन उठापटक बाजार में बहुत होती है। अगर आप कहीं फंस जाते हैं, कोई दुविधा है, किसी सौदे में फंस गए हैं, कोई सवाल है आपके मन में आप जानना चाहते हैं, तो आप सुबह साढ़े दस बजे बीच बाजार में मेरे सहयोगी विवेक मित्तल आपके लिए कार्यक्रम लेकर आते हैं, उसमें ज़रूर जुड़िएगा। ग्लोबल मार्केट्स की खबरों की बातचीत होती है, मार्केट में किस तरह के ट्रेंड बन रहे हैं, छोटे मझोले स्टॉक्स को लेकर एक खास सेगमेंट लेकर आते हैं और एक स्टॉक एक्सरे भी आपके लिए लेकर आते हैं। तो जुड़ना मत भूलिए सुबह साढ़े दस बजे बीच बाजार, सोमवार से शुक्रवार। तो क्या खरीदें क्या बेचें को यहीं पर समेटते हैं। कल यानी कि शुक्रवार को आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।